हेलो दोस्तों, welcome to Sangeeta Healing Temples. आज हम चर्चा करने वाले हैं बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक की। रोज़ आप लोगों की ईमेल्स आती हैं, मैसेजेस आती हैं और इस समय जो सबसे बड़ी परेशानी आप लोग जो झेल रहे हैं यंगस्टर्स ट्वेंटीज़ और थर्टीज़ की, वो लव एंड रिलेशनशिप इश्यूज़ हैं। तो ये जो समय है दिवाली का, ये एक बहुत महत्वपूर्ण समय होता है। ये स्पेशल इस समय जो है आ, काली रात होती है, अमावस्या की रात होती है। अमावस्या की रात की एक सिग्निफिकेंस होती है। यहाँ पर एनर्जीज़ बहुत ज़्यादा इकट्ठी हो जाती हैं और इन एनर्जीज़ का हम उपयोग करके अपनी मैनिफेस्टेशन, अपने लव और रिलेशनशिप मैनिफेस्टेशन, अपनी लव लाइफ को अच्छा कर सकते हैं, अपने एक्स को वापस ला सकते हैं, लाइफ में बहुत कुछ क्रिएट कर सकते हैं अपने लव और रिलेशनशिप एरिया में। दिवाली पे आपने सुना होगा लोग उसको कनेक्ट करते हैं मनी एरिया से, तो मनी तो है ही important, but I am going to bring in love and relationship issues on this Diwali. तो आप मिस आउट मत करना। ये आपको जो टिप्स दिए जा रहे हैं आपने ज़रूर करना है दिवाली की रात को। दिवाली की रात को अक्सर लोग लेट सोते हैं, तो आपको ये आधी रात को करना है। It is very very powerful meditation जो अगर आप करोगे तो आपका थाउजेंड एंड वन परसेंट आपका एक्स, आपका रिलेशनशिप हील हो सकता है। इन एनर्जीज़ को, अमावस्या की एनर्जीज़ को आपने एकत्रित करके अपने लव्ड वन को भेजना है, अपने रिलेशनशिप की healing करनी है, चाहे वो मैरिज में हो, चाहे वो लिव इन रिलेशनशिप में हो, जो भी आप जैसे भी हों, आप अपनी रिलेशनशिप की healing कर सकते हैं। तो आपने उस दिन रात को करना है कि आप शाम के टाइम दिवाली पूजन से जस्ट पहले अच्छे कपड़े पहनेंगे, सुंदर रेड कलर, रेड कलर जो है वो एक वाइब्रेंट कलर होता है, वो लव का कलर होता है, और उसको पहन के आपने अच्छी सी सुगंध लगा सकते हैं। रोज़ का कोई भी इत्र आप लेके लगा सकते हैं। और आप इंतज़ार करेंगे रात के बारह बजे का। रात के बारह बजे आप शांति से बैठेंगे, तब तक पटाखे वटाखे कम हो जाते हैं और आप एक बहुत ही सुंदर से कमरे में बैठ सकते हैं और वहाँ पे आप अपने एंजल शैमुअल, जो एंजल शैमुअल होते हैं वो लव एंड रिलेशनशिप का एंजल होते हैं, आर्कएंजल होते हैं, प्रेम का देवता कह सकते हैं, वो होते हैं। तो उनका या तो आप एक पिक्चर ले लें या आप एक रोज़ क्वार्ट्स एंजल ले लें और उसको शैमुअल मान के उसके आगे बैठेंगे और एक अगरबत्ती जलाएं, एक दिया जलाएं और आपने इन्वोक करना है आर्कएंजल शैमुअल को। आर्कएंजल शैमुअल आप आएँ, सारे एंजल्स आएँ, सारे Reiki के देवी देवता, आर्कएंजल, स्पिरिट गाइड्स आएँ और मेरे लव रिलेशनशिप के लिए वो मौजूद रहें।
और ध्यान रहे कोई आसपास ना हो, खाली कमरा हो, और कुछ रोज़ के पेटल्स आप उनको अर्पित कर दें। तो आप अपने एंजल को अर्पित करें रोज़ पेटल्स, अगर नहीं हैं तो विजुलाइज़ करें कि आप उन्हें रोज़ पेटल्स अर्पित कर रहे हैं प्रेमपूर्ण तरीके से, और कैंडल जलाएं। हो सके तो एक रेड कलर की कैंडल आपने जलानी है और आपने विजुलाइज़ करना है कि शैमुअल, आप मुझे और अपने प्रेमी प्रेमिका पति पत्नी का नाम लेके वो और मैं अब हम हमेशा के लिए एक हो गए हैं, और शैमुअल की ब्लेसिंग से we are together and one, हम एक हो गए हैं, हम टुगेदर हैं, और मेरा जो भी है वो मेरे पास वापस आ गया है। और 10 मिनट एक अच्छा सा म्यूज़िक लगा के मेडिटेट करें, विजुलाइज़ करें, उस फ्लेम में देखें जो आपने एक कैंडल जो जला रखी है रेड कलर की, उस फ्लेम के अंदर अपने और अपने प्रेमी या प्रेमिका की विजुलाइजेशन करेंगे। उस छोटी सी जो लॉ है उसमें देखें कि आप दोनों एक हो गए हैं। तो आप कुछ एक लगभग एक मिनट तक उस लॉ में, जलती हुई लॉ में विजुलाइज करना है आप और अपने प्रेमी या प्रेमिका को कि आप वो आपकी लाइफ में आ गया है और आप बहुत सुंदर तरीके से लविंग रिलेशनशिप में हो और वो मैनिफेस्ट हो गया। इसको विजन को आपने 10-15 मिनट जितनी देर आप कर सकते हो आसानी से वो आपने करना है। फिर थोड़ी देर आंख बंद करके ग्रैटिट्यूड में थैंकफुलनेस के साथ अपने देवी देवताओं को, शैमुअल को, आर्क एंजल्स को, सबको थैंक्स करना है कि thank you very much for giving me my love back. आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मेरे प्रेमी प्रेमिका को लौटा दिया है। तो आपको फील करना है, महसूस करना है जैसे कि वो आपकी लाइफ में आ गया है। तो इस दिवाली को इसको बिल्कुल भी ना मिस करें, इसको अवश्य अपनी लव लाइफ के लिए क्रिए। रेड कैंडल का ध्यान रखें, रोज़ पेटल्स रखें, रेड कलर के कपड़े पहने, आर्क एंजल शैमुअल पिंक कलर का, कोई रेड कलर का या ऑरेंज कलर का भी एंजल चलेगा, और उसके सामने ज़रूर करें। और नीचे comment बॉक्स में मुझे लिख के बताएं कि कैसा रहा आपका ये Reiki angel love life healing कैसा रहा। So thank you, keep watching my videos, keep sharing them, और नीचे comment बॉक्स में लिखें कि आपको कैसे वीडियोस चाहिए। बाय बाय, सायोनारा।